नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज है हमारे भारतीय सिनेमा जगत के सुप्रसिद्ध अभिनेता सुनील दत्त साहब का पुण्यतिथि।
सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है। देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है।
जी हाँ, आज ही के दिन 25 मई सन 2005 को 75 साल के उम्र में सुनील दत्त साहब इस दुनिया से अलविदा कह गए थे। तो आज हम लोग सुप्रसिद्ध अभिनेता सुनील दत्त साहब के बायोग्राफी के बारे में बात करने वाले हैं।
बच्चे, जो हारे वो अनाड़ी है और जो जीते वही खिलाड़ी है।
सुनील दत्त साहब, जिन्हें हम बलराज दत्त के नाम से भी जानते हैं, और सुनील दत्त साहब का जन्म 6 जून उन्नीस सौ उनतीस को अविभाजित पंजाब के झेलम जिले में हुआ था और उनकी शिक्षा मुंबई के जय हिंद कॉलेज में हुआ और उन्होंने अपनी करियर की शुरुआत रेडियो सिलोन में एक उद्घोषक के रूप में किया और रेडियो सिलोन साउथ एशिया का सबसे पुराना रेडियो स्टेशन है और एक उद्घोषक के रूप में दत्त साहब काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय हुए और अभिनय में इनकी काफ़ी ज़्यादा रुचि था और इस क्षेत्र में इन्होंने शीघ्र ही अपनी पहचान बना लिया। और बात करें इनकी पहली फिल्म की तो 1955 में आई फिल्म रेलवे स्टेशन। जी हाँ, ये इनका पहली फिल्म था, लेकिन इस फिल्म से उतनी ज़्यादा सफलता हासिल नहीं हुआ। फिर इस फिल्म के बाद सन उन्नीस सौ सत्तावन में आई फिल्म मदर इंडिया। जी हाँ, ये फिल्म सुपर डुपर हिट हुआ
मैं इसे ये फसल नहीं लेने दूंगा। हमने बैल बनकर जमीन गोड़ी है, अपने पसीने से खेत सींचे हैं।
और इस फिल्म ने इन्हें बॉलीवुड का स्टार बना दिया। और सुनील दत्त साहब ने करीब 50 से भी ज़्यादा फिल्मों में काम किए हैं और कई फिल्मों का निर्माण और निर्देशन भी किए हैं। मैं कुछ फिल्मों का नाम आप लोगों को बताना चाहूँगा, जैसे मैं चुप रहूँगी, मुझे जीने दो, गुमराह खानदान, मेरा साया, गबन मिलन, हमराज पड़ोसन, चिराग, रेशमा और शेरा, जख्मी, नागिन, जानी दुश्मन, शान, रॉकी और राज तिलक, वतन के रखवाले, ये आग कब बुझेगी, कुर्बान, विरोधी, फूल और सन 2003 में बनी फिल्म मुन्ना भाई एमबीबीएस उनकी बतौर अभिनेता अंतिम फिल्म था। और इस फिल्म में इन्होंने अपने ही पुत्र संजय दत्त के पिता का भूमिका निभाया था, जिसे आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किए थे। और बात करें अवार्ड की तो इन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का फिल्म फेयर अवार्ड फिल्म मुझे जीने दो और खानदान फिल्म के लिए मिला था। इसके साथ ही उन्नीस में इन्हें पद्मश्री का अवार्ड भी मिला था और उन्नीस सौ पंचानवे में फिल्म फेयर का लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी मिला था और 2005 में दादा साहब फाल्के का अवार्ड मिला था। और इसके साथ ही और ऐसे बहुत सारे अवार्ड हैं जो सुनील दत्त साहब को मिले थे। और बात करें इनकी फैमिली की तो 11 मार्च सन उन्नीस सौ अंठावन को सुनील दत्त साहब ने नरगिस से विवाह किया था और सन उन्नीस सौ इक्यासी में कैंसर से पीड़ित होने की वजह से नरगिस जी इस दुनिया से अलविदा कह गई। और सुनील दत्त साहब का एक बेटा संजय दत्त और दो बेटी प्रिया दत्त और नम्रता दत्त हैं। और ये बताते हुए बेहद ही ज़्यादा दुख हो रहा है कि 25 मई 2005 को 75 साल के उम्र में heart attack आ जाने की वजह से सुनील दत्त साहब इस दुनिया से अलविदा कह गए।
मर्द तैयारी नहीं करते शेरा, हमेशा तैयार रहते हैं।
जी हाँ, आज ही के दिन सुनील दत्त साहब इस दुनिया से अलविदा कह गए। तो हम लोगों की तरफ से सुप्रसिद्ध अभिनेता सुनील दत्त साहब को भावपूर्ण श्रद्धांजलि। और सुनील दत्त साहब जहाँ भी रहे खुश रहे, आबाद रहे, हम लोगों की यही दुआ है। भले ही आज सुनील दत्त साहब हमारे बीच नहीं हैं, लेकिन उन्होंने ऐसे ऐसे फिल्में दिए हैं कि इन्हें हम चाह कर भी नहीं भूल पाएंगे। तो और इसी तरह के जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारे वीडियो वॉचिंग करने के लिए।